सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं एक बार फिर आपके प्यारे चैनल JR Tutorials में। सो एज you know, हमने ऑलरेडी 10th Science का कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया था, थर्ड चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसका क्या नाम है, life process in living organism part two. क्यों पार्ट टू? क्योंकि हम लोग ने पार्ट वन ऑलरेडी पढ़ रखा है, मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। अगर आपने नहीं देखा तो वो भी देख लेना। इस लेसन में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइफ प्रोसेस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, जिसका नाम है रिप्रोडक्शन। अब रिप्रोडक्शन इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, ये मैंने आपको ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में बताया था, ठीक है। क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, देखो रिप्रोडक्शन अगर कोई ऑर्गेनिज्म नहीं करेगा, इसका मतलब ये नहीं है कि वो मर जाएगा, लेकिन अगर वो रिप्रोडक्शन नहीं करेगा तो उसकी जो आगे आने वाली जनरेशन है, ठीक है, आगे आने वाली जो जनरेशन है वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। मतलब अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगा, ठीक है, अगर रिप्रोडक्शन नहीं होगा तो जि, जितनी भी दुनिया में स्पीशीज है, जितनी भी दुनिया में एनिमल्स प्रेजेंट है, प्लांट्स प्रेजेंट है, वो आगे एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे, उनका एग्जिस्टेंस खत्म हो जाएगा। इसीलिए रिप्रोडक्शन को भी one of the most important life process माना जाता है। सही बात है। तो हम लोग ने रिप्रोडक्शन स्टार्ट किया था और हम लोग ने बात किया था कि मैंने आपको बताया था दो टाइप के रिप्रोडक्शन होते हैं, एक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। दोनों में फर्क क्या है? दोनों में फर्क मैंने आपको समझाया था कि जिसके अंदर फर्टिलाइजेशन हो रही हो, फर्टिलाइजेशन का मतलब मैंने आपको क्या समझाया था कि जब एक मेल गैमेट, ठीक है, मेल का जो बॉडी होगा वो मेल गैमेट प्रोड्यूस करेगा और फीमेल का जो बॉडी होगा वो फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करेगा। जब ये दोनों गैमेट फ्यूज हो जाते हैं आपस में, ठीक है, जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज हो जाते हैं, इस प्रोसेस को ही क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, फर्टिलाइजेशन। तो जिस भी टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन में फर्टिलाइजेशन हो रही हो, ठीक है, जिस भी टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन में फर्टिलाइजेशन हो रही हो उसे हम लोग क्या कहते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और जहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही हो उसे हम लोग क्या कहेंगे, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सिंपल सी बात है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन हो, सो फर्टिलाइजेशन एक की फीचर है। आपको देखो जहां पे फर्टिलाइजेशन हो रही हो आपको समझ में आ जाएगी, अच्छा ये वाला सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, और जहां पे फर्टिलाइजेशन ना हो वो क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। हम लोग ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया था, तो यूनिसेलुलर जितने होते ऑर्गेनिजम्स थे उनका हम लोग ने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन खत्म कर रखा है। आज हम लोग बात करने वाले हैं asexual reproduction in multicellular organism, मतलब मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर कैसे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। तो सबसे पहला हम लोग स्टार्ट करेंगे, सबसे पहला हम लोग स्टार्ट करेंगे फ्रेगमेंटेशन से, कि फ्रेगमेंटेशन क्या होता है। अब आपको नाम से पता चल रहा होगा फ्रेगमेंटेशन मतलब क्या होता है, फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाना। फ्रेगमेंट मतलब क्या, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाना। मैंने आपको बताया कि आपको एग्जांपल याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आपको याद रखना है कि फ्रेगमेंटेशन किसके अंदर हो रहा है, स्पाइरोगायरा के अंदर देखने मिलता है। फ्रेगमेंटेशन किसके अंदर देखने मिलता है, स्पाइरोगायरा के अंदर देखने मिलता है। स्पाइरोगायरा आपने जनरली नोटिस किया होगा, हमारे आसपास जो पॉन्ड्स वाले रीजन होते हैं जहां पे पानी जमा हो जाता है, तो वहां पे ग्रीन कलर की एक लेयर फॉर्म हो जाती है, देखा होगा आपने, ठीक है। वो ग्रीन कलर की लेयर क्या है, it is nothing but a spirogyra, okay. तो वो स्पाइरोगायरा कैसे रिप्रोड्यूस करता है वो हम लोग को जानना है। देखो होता कुछ नहीं है, ये एक जनरल सा स्पाइरोगायरा है, ठीक है, ये एक जनरल सा स्पाइरोगायरा है, डबल लेयर्ड होता है, दो मेम्ब्रेन होती है इसके पास, और इसके अंदर ये जो छोटे छोटे डॉट्स दिख रहे हैं, it is the cells, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे सेल्स प्रेजेंट है, इसीलिए it is a multicellular organism. ये क्या है, मल्टीसेलुलर है। अब देखो होगा क्या, कुछ नहीं, ये वाला जो स्पाइरोगायरा है ये बीच से ठीक है, ये बीच से क्या होगा, एक फ्रेगमेंट में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। ये बड़ा सा स्पाइरोगायरा था, ये टूट के दो अलग अलग फ्रेगमेंट्स में डिवाइड हो जाएगा और हर फ्रेगमेंट अपना एक इंडिपेंडेंट लाइफ स्टार्ट कर देगा। समझ में आ रही बात? सिंपल सा मतलब है फ्रेगमेंटेशन का क्या, कि एक बड़ा सा पेरेंट बॉडी होगा, वो अपने आप को कुछ छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में क्या कर लेगा, डिवाइड कर लेगा और हर फ्रेगमेंट आगे चल के एक न्यू स्पाइरोगायरा फॉर्म करेगा। सिंपल सा है फ्रेगमेंटेशन, इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, समझ में आया। तो यहां पे देखो ये एक स्पाइरोगायरा था, अगर मैं इसको यहां से फ्रेगमेंट्स में काट दूं, ठीक है, इसको मैं यहां से फ्रेगमेंट्स में काट दूं तो यहां पे चल के एक दूसरा ऑर्गेनिज्म फॉर्म हो जाएगा। दूसरा ऑर्गेनिज्म इन द सेंस इसका क्या हो जाएगा, इसका जो डॉटर स्पाइरोगायरा है वो यहां पे फॉर्म हो जाएगा। तो यहां पे ये एक छोटा सा छोटा सा स्पाइरोगायरा यहां पे फॉर्म हुआ, नेक्स्ट यहां पे दूसरा एक स्पाइरोगायरा छोटा सा यहां पे फॉर्म हुआ, सही बात है। और ये अपना न्यूट्रिशन ले लेके ले लेके अपनी बॉडी को क्या करेगा, ग्रो करेगा, ठीक है। सिंपल सा है स्पाइरोगायरा का मतलब, फ्रेगमेंटेशन का मतलब, समझ में आया इतनी बात। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है रीजनरेशन के बारे में। अब जब मैं पढ़ता था ना, मैं अपने टाइम्स में जब पढ़ता था तो हमारे बुक में रीजनरेशन को एज अ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं माना जाता था। क्यों नहीं माना जाता? देखो अभी आपको समझ में आएगा रीजनरेशन का मतलब क्या होता है। रीजनरेशन जनरली क्या होता है, कोई भी बॉडी पार्ट का वापस जनरेशन हो जाना। जैसे आप लोग ने देखा होगा जो वॉल लिजार्ड्स होती है ना, छिपकलियां, ठीक है, अगर आप उसको उसकी जो टेल होती है वो कभी कभी ब्रेक डाउन हो जाती है, कट जाती है, तो वापस उसकी जगह पे एक नई टेल ग्रो हो जाती है, देखा होगा आप लोग ने। इसका मतलब क्या है कि उसकी बॉडी में वो जो टेल वाला पोर्शन है ना वो वापस रीजनरेट हो गया, ठीक है, वापस क्या हो गया, रीजनरेट हो गया। लेकिन कभी भी कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने कटने का वेट नहीं करता, ठीक है। अगर उसको रिप्रोडक्शन करना है तो क्या वो अपने कटने का वेट करेगा? बिल्कुल भी नहीं करेगा, ठीक है। इसीलिए हमारे बुक में ऐसा लिखा जाता था कि regeneration it is not a part of reproduction, ठीक है, रीजनरेशन कोई भी रिप्रोडक्शन का पार्ट नहीं है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। इसमें आप लोगों को एग्जाम्पल याद रखना है प्लेनेरिया का। अब मैंने आपको जो एग्जाम्पल बताया वॉल लिजार्ड का, वॉल लिजार्ड सिर्फ अपनी टेल को डेवलप कर सकता है, लेकिन प्लेनेरिया एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसको आप कहीं से भी काट दो बीच में से, ठीक है, प्लेनेरिया को आप कहीं से भी काट दो, उसका हर एक पार्ट, ठीक है, उसका हर एक पार्ट एक नया ऑर्गेनिज्म फॉर्म कर लेगा, ठीक है। देखो मैं आपको दिखाता हूं कैसा स्ट्रक्चर होता है, कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर होता है एक प्लेनेरिया का, ठीक है, कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर होता है एक प्लेनेरिया का, ठीक है। ये प्लेटी हेलमिन्थस के अंदर आते हैं, जब आप आगे पढ़ोगे ना एनिमल किंगडम उसके अंदर पढ़ोगे आप कि ये एक फाइलम के अंदर आते हैं जिसका नाम है प्लेटी हेलमिन्थस। अगर आप इस प्लेनेरिया को किसी भी साइड से काट दो, ठीक है, इस प्लेनेरिया को आप किसी भी साइड से काट दो, चाहे इसका हेड वाला पोर्शन अलग कर दो, चाहे इसका टेल वाला पोर्शन अलग कर दो, आप इसको किसी भी सरफेस पे किसी भी एक्सिस से काट दो ना, इसका हर एक पार्ट आगे चल के एक न्यू प्लेनेरिया फॉर्म कर देगा, ठीक है। इसका हर एक पार्ट आगे चल के एक न्यू प्लेनेरिया का फॉर्मेशन कर सकता है। इतना ज्यादा कैपेसिटी होता है इसके पास रीजनरेशन का। तो पूरे किंगडम एनिमेलिया में या फिर पूरे एनिमल के ग्रुप में सबसे ज्यादा रीजनरेशन का पावर अगर आपसे पूछा जाए तो वो किसके पास होता है, प्लेनेरिया के पास, ठीक है। साइंटिस्ट लोग कुछ बार एक्सपेरिमेंट भी करते रहते हैं इनके ऊपर। क्या करते हैं पता है, देखो साइंटिस्टों ने क्या किया एक बार कि इसका जो ये हेड वाला पोर्शन है ना, इस हेड वाले पोर्शन को इसमें तीन कट मार दिए। यहां पे देखो ये वाला जो हेड वाला पोर्शन है इसमें यहां पे एक कट लगा दिया, यहां पे एक कट लगा दिया, तो प्लेनेरिया ने क्या किया पता है, एक ही बॉडी के अंदर इसके थ्री हेड डेवलप हो गए, ठीक है, तीन हेड वाला प्लेनेरिया बन गया। समझ रहे हो कितना खतरनाक है, कितना ज्यादा रीजनरेशन पावर है इसके पास, ठीक है। इसी चीज को हम लोग क्या कहते हैं, रीजनरेशन। रीजनरेशन समझ में आ गया, ठीक है। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है इट इज अ बडिंग। अब देखो बडिंग मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में, यूनिसेलुलर में यूग्लीना के अंदर हो रहा था, लेकिन अभी जो मल्टी सेलुलर की बात करें तो मल्टी सेलुलर हो रहा है हाइड्रा के अंदर। किसके अंदर हो रहा है, हाइड्रा नामक एक एनिमल है, उसके अंदर क्या हो रहा है, मल्टी सेलुलर, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर क्या हो रहा है, बडिंग। तो मैंने आपको क्या समझाया था, फॉर एग्जाम्पल मैं एक हाइड्रा हूं, ठीक है, मैं एक हाइड्रा हूं, तो मेरे यहाँ पे बॉडी पार्ट में एक छोटा सा एक बड ग्रो हो जाएगा, ठीक है, एक छोटा सा क्या ग्रो हो जाएगा, बड ग्रो हो जाएगा। अब वो बड क्या करेगा, मेरे बॉडी के अंदर से न्यूट्रिशन लेता रहेगा, लेता रहेगा और खुद को डेवलप करता रहेगा, ठीक है, खुद को डेवलप कर रहा है, मेरे बॉडी से, मेरे बॉडी से क्या ले रहा है, न्यूट्रिशन ले रहा है और खुद को डेवलप कर रहा है। जैसे ही वो पूरी तरह से डेवलप हो जाएगा, वो क्या होगा, मेरे बॉडी से डिटैच हो जाएगा और वो एक न्यू ऑर्गेनिज्म की तरह लाइफ अपनी जीने लगेगा। समझ में आ रही बात? यही सेम चीज होता है बडिंग के अंदर। तो बडिंग के अंदर हाइड्रा का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा सा होता है, ध्यान दो, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है हाइड्रा का, यहाँ पे कुछ इसके टेंटेकल्स लगे होते हैं, ठीक है, इन इन सबको टेंटेकल्स कहा जाता है। तो ये जनरली क्या होगा, इसके बॉडी पे यहाँ पे एक छोटा सा बड ग्रो हो जाएगा, ठीक है, एक छोटा सा हाइड्रा यहाँ पे बनना फॉर्म हो जाएगा। जैसा अभी मैंने आप लोगों को बताया, अपने बॉडी का एग्जांपल देखे तो यहाँ पे एक छोटा सा हाइड्रा ग्रो हो रहा है, ठीक है। अब ये हाइड्रा क्या करेगा, ये जो छोटा सा हाइड्रा बन रहा है ना, ये जनरली क्या करेगा, इस मेल जो पेरेंट बॉडी है, ठीक है, पेरेंट बॉडी के अंदर से न्यूट्रिशन लेने लगेगा, पेरेंट बॉडी के अंदर से न्यूट्रिशन ले रहा है और अपने आप को क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। जैसे ये पूरी तरह से डेवलप हो जाएगा, ये हाइड्रा क्या हो जाएगा, डिटैच हो जाएगा इसकी पेरेंट से बॉडी से, ठीक है, इसकी पेरेंट की बॉडी से क्या हो जाएगा, ये डिटैच हो जाएगा और एक न्यू हाइड्रा ऐसा फॉर्म हो जाएगा, ठीक है, इसको हम लोग कहेंगे डॉटर हाइड्रा। समझ में आया? समझ में आया? ठीक है, समझ में आया आपको बडिंग क्या होता है? मैंने आपको ऑलरेडी लास्ट लेक्चर में भी पढ़ाया था और आपको इधर भी पढ़ा दिया मैंने, ठीक है, तो डबल फायदा हो गया आपका। तो ये है बडिंग, जनरल सा बडिंग, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो हम लोग को ये पढ़ना है वेजिटेटिव प्रोपगेशन, ठीक है। What is mean by vegetative propagation. अब वेजिटेटिव प्रोपगेशन मतलब क्या होता है, जनरली आप लोग ने देखा होगा कोई भी जो प्लांट होता है वो सीड से ग्रो होता है, ठीक है, कोई भी प्लांट जो होता है वो सीड से ग्रो होता है। लेकिन अगर कोई ऐसा प्लांट, ठीक है, अगर कोई ऐसा प्लांट जो सीड से ना ग्रो होकर किसी दूसरे वेजिटेटिव पार्ट से ग्रो हो जाए, ठीक है, जैसे आप लोग ने शुगर केन देखा होगा, ठीक है, शुगर केन का अपना प्लांट देखा होगा, तो उसके बीच में जो बड़ी सी स्टेम वाली पार्ट रहती है ना, अगर आप उसके स्टेम को कट करके, ठीक है, उसके स्टेम को कट करके वापस क्या करो, उसे मिट्टी में गाड़ दो, तो वहां से एक और शुगर केन का प्लांट उग सकता है। वैसे अगर आपने हिबिस्कस का फ्लावर देखा होगा, हिबिस्कस गुड़हल, अड़हुल बोलते हैं ना शायद, गुड़हल का फूल बोलते हैं, तो उसका भी अगर आप एक छोटा सा स्टेम काट के लेके आके अपने घर पे लगा दो, ठीक है, तो वहां से भी एक नया जो फ्लावर है, जो प्लांट है, वो फॉर्म हो सकता है। मतलब यहाँ पे जो फ्लावर, जो प्लांट फॉर्म हो रहा है वो सीड के बजाय, ठीक है, सीड के बजाय प्लांट के दूसरे पार्ट से फ्लो हो रहा है, ठीक है, सॉरी बन रहा है, उसे हम लोग क्या कहेंगे, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। अब वेजिटेटिव प्रोपगेशन मतलब वेजिटेटिव पार्ट से फॉर्म होना, वेजिटेटिव पार्ट से फॉर्म होना। वेजिटेटिव पार्ट कौन कौन से हो सकते हैं? तो वेजिटेटिव पार्ट्स आपके स्टेम्स हो सकते हैं, जैसे मैंने अब अभी आपको शुगर केन का एग्जांपल दिया, ठीक है। वेजिटेटिव पार्ट्स आपके लीव्स हो सकते हैं। अगर मैं लीव्स की बात करूं तो एक प्लांट होता है, कैटेगरी ऑफ प्लांट होता है जिसे हम लोग ब्रायोफाइटा कहते हैं, ठीक है। जब आपने पढ़ा होगा नाइन्थ स्टैंडर्ड में किंगडम प्लांटे ही करके, तो उसमें एक ये था क्लासिफिकेशन था, उसमें ब्रायोफाइटा का एक जिक्र किया हुआ था। वो जो ब्रायोफाइटा क्या करते हैं पता है, उनका जो लीव्स वाला पोर्शन होता है, ठीक है, उनका जो लीव्स वाला पोर्शन होता है ना, इस लीव्स पे छोटे छोटे बड ग्रो हो जाते हैं। इस लीव्स पे क्या होते हैं, छोटे छोटे बड ग्रो हो जाते हैं। अब ये लीव क्या होगा, टूट के जब जमीन में गिरेगा, यहां से एक न्यू प्लांट फॉर्म हो जाएगा, ठीक है, यहां से एक न्यू प्लांट फॉर्म हो जाएगा। तो लीव्स के अंदर से भी वेजिटेटिव प्रोपगेशन हो सकता है, इतनी बातें क्लियर है। फिर रूट से भी वेजिटेटिव प्रोपगेशन पॉसिबल है, जैसे आप लोग ने देखा होगा स्वीट पोटैटोस, ठीक है, स्वीट पोटैटोस जनरली क्या होते हैं, प्लांट के अंदर ग्रो होते हैं, तो वो क्या है, रूट क्या दिखा रहे हैं, रूट से वेजिटेटिव प्रोपगेशन दिखा रहे हैं। तो अगर आपका प्लांट प्लांट का फॉर्मेशन हो रहा है, एक नया ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हो रहा है विदाउट सीड, ठीक है, बिना सीड के फॉर्मेशन हो रहा है with the help of vegetative parts, तो ऐसी चीजों को हम लोग क्या कहेंगे, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन आपको समझ में आ गया। ओके, नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है स्पोर फॉर्मेशन, ठीक है, नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर्स क्या होते हैं, आप लोग ने देखा होगा कि हमारे घर में अगर कोई रोटी या फिर कोई ब्रेड कुछ दिन तक रख दिया जाए, ठीक है, तो एक या दो दिन बाद उसके ऊपर व्हाइट व्हाइट कलर की कुछ चीजें लग जाती हैं, ठीक है, वो क्या होता है, it is nothing but a fungus, ठीक है, वो क्या होता है, nothing but nothing but a fungus. और कौन सा फंगस होता है वो, it is a Mucor, ठीक है, उस फंगस का नाम क्या होता है, म्यूकर। अब उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है, जिसमें यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है ये इससे अटैच है और यहाँ पे छोटे छोटे रूट्स लाइक स्ट्रक्चर लगे होते हैं जिसे राइजोइड्स कहा जाता है, राइजोइड्स कहा जाता है, ठीक है। इन रूट्स लाइक स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, राइजोइड्स। यहाँ पे एक स्टेम है और यहाँ पे ऊपर एक सर्कल सा, एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, स्पोरेंजियम, व्हाट वी कॉल, इसे हम लोग कहेंगे स्पोरेंजियम। अब इस स्पोरेंजियम के अंदर छोटे छोटे स्पोर्स फॉर्म होते हैं, ठीक है, इन स्पोरेंजियम के अंदर क्या होते हैं, छोटे छोटे स्पोर्स फॉर्म होते हैं। यहाँ पे बहुत सारे, इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे N number of spores form होते हैं। अब जब आगे चल के ये स्पोरेंजियम मैच्योर हो जाएगा, ठीक है, जैसे ही स्पोरेंजियम क्या हो जाएगा, मैच्योर हो जाएगा, इसकी ऊपर साइड से क्या हो जाएगा, बर्स्ट कर दिया जाएगा। यहाँ देखो, ये है स्पोरेंजियम, इसके अंदर छोटे छोटे स्पोर्स फॉर्म हुए। अब जैसे ही ये स्पोरेंजियम क्या हो गया, मैच्योर हो गया, एक ऐसा पोजीशन आएगा जहां से ये स्पोरेंजियम क्या हो जाएगा, फट जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा, और इसके अंदर से जितने भी स्पोर्स थे, ठीक है, इसके अंदर से जितने भी स्पोर्स थे वे क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे, ठीक है, इसके अंदर जितने भी स्पोर्स थे वे क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। अब रिलीज होने के बाद ये हवा के थ्रू ट्रेवल करेंगे और जहां पे भी इनको मॉइस्ट प्लेस मिलेगा, ठीक है, जहां पे भी इनको न्यूट्रिशन मिलेगा, वहां पे एक नया फंगस फॉर्म हो जाएगा। समझ में आ रही बात? So it is the example of spore formation, जहां पे क्या फॉर्म हो रहा है, स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं। सही बात है, यहाँ पे क्या फॉर्म होने लग रहा है, स्पोर्स फॉर्म होने लग रहा है। इतनी बातें समझ में आ गई, ठीक है। वापस देख लो क्या बताया मैंने, ये ये जो फंगस है, ठीक है, it is a type of fungus जिसका क्या नाम है, म्यूकर। क्या नाम है इसका, म्यूकर। अब म्यूकर के अंदर क्या हो रहा है, ये इसके अंदर से ये जो स्पोरेंजियम वाला पार्ट है, ठीक है, जो बड़ा वाला पार्ट है जिसको हम लोग स्पोरेंजियम कहते हैं, इसके अंदर छोटे छोटे सेल्स फॉर्म हो रहे हैं जिसका क्या नाम है, स्पोर्स। इन सेल्स का क्या नाम है, स्पोर्स, ठीक है। तो इसके अंदर स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं, इसीलिए इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, स्पोर्स फॉर्मेशन, ठीक है। सिंपल सा मतलब है कि स्पोरेंजियम के अंदर क्या फॉर्म हो रहे हैं, स्पोर्स फॉर्म हो रहे हैं, इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, स्पोर्स फॉर्मेशन। और ये स्पोर फॉर्मेशन जब यहां से बर्स्ट हो जाएगा, ये स्पोरेंजियम यहां से फटेगा, ठीक है, स्पोर्स यहां से क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। जैसे ही यहां से स्पोर्स रिलीज हुए, वो हवा के थ्रू ट्रेवल करेंगे और जहां पे भी उसको मॉइस्ट प्लेस मिला, जहां पे भी उसको न्यूट्रिशन मीडियम मिला, ठीक है, जहां पे भी उनको न्यूट्रिशन मिल जाएगा खाने पीने के लिए, वहां पे क्या हो जाएंगे, ये वापस ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगे। इतनी बातें समझ में, ठीक है। तो आपका यहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट टोटली खत्म हो गया, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला पार्ट टोटली क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा मेन टॉपिक, ठीक है, इस लेसन का मेन टॉपिक जिसका नाम है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। हम लोग को स्टार्ट करना है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो बहुत ज्यादा डिटेल में सारी चीजें नहीं पढ़ेंगे हम लोग, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं और उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उससे हम लोग बहुत ही ज्यादा डिटेल में बात करेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को मैंने आपको पहले क्या क्या समझा है, कितनी बातें अभी तक हमें पता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कि भाई फर्टिलाइजेशन होनी चाहिए, ठीक है, फर्टिलाइजेशन होनी चाहिए। अगर फर्टिलाइजेशन ना होगी तो उसे हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं कह सकते। फर्टिलाइजेशन मतलब क्या बताया था मैंने, फर्टिलाइजेशन का मतलब होता है कि जो दो गैमेट्स है, ठीक है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट, जब वो आपस में आके फ्यूज हो जाएंगे, आपस में आके क्या हो जाएंगे, फ्यूज हो जाएंगे, उसी पीरियड को हम लोग क्या कहेंगे, फर्टिलाइजेशन। तो इसका मतलब यहां पे दो चीजें जरूरी है। देखो एक चीज तो मैंने आपको बताया अभी फर्टिलाइजेशन जरूरी है, लेकिन फर्टिलाइजेशन के लिए क्या जरूरी है भाई, फर्टिलाइजेशन के लिए एक मेल गैमेट जरूरी है और एक फीमेल गैमेट जरूरी है। तो हमेशा याद रखना सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए दो चीजें जरूरी होंगी। सबसे पहला सबसे पहला जरूरी होगा गैमेट, ठीक है, सबसे पहला क्या जरूरी होगा, गैमेट जरूरी होगा। अब ये गैमेट कौन बनाएगा, मेल के बॉडी के अंदर मेल गैमेट बनेंगे, ठीक है, मेल के बॉडी के अंदर मेल गैमेट बनेंगे और फीमेल की बॉडी के अंदर फीमेल गैमेट बनेंगे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक ही बॉडी के अंदर मेल और फीमेल गैमेट दोनों प्रेजेंट हो, ठीक है। जरूरी नहीं है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दो पेरेंट ही इन्वॉल्व होंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, कभी कभी एक पेरेंट भी इन्वॉल्व होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके बॉडी में मेल गैमेट भी प्रेजेंट है और फीमेल गैमेट भी प्रेजेंट है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग क्या कहते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग कहते हैं बाइसेक्सुअल या फिर हर्माफ्रोडाइट, ठीक है, हर्माफ्रोडाइट या फिर बाइसेक्सुअल। ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। इसका मतलब क्या हो रहा है कि इनके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन हो रहा है। कौन कौन से गैमेट होते हैं, दो प्रकार के गैमेट है, एक है मेल गैमेट, ठीक है, जिसे हम लोग जनरली स्पर्म्स कहते हैं, what we call male gamete को हम लोग जनरली क्या कहते हैं, स्पर्म्स कहते हैं। और अगर मैं फीमेल, दूसरा कौन सा गैमेट है, फीमेल गैमेट।
दूसरा कौन सा गैमेट है? Female gamete. फीमेल गैमेट को हम लोग जनरली क्या कहते हैं? ओवम, ठीक है। फीमेल का गैमेट को हम लोग जनरली क्या कहते हैं? ओवम। तो सबसे पहले अगर हम लोग को सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ना है तो हम लोग को गैमेट बनाना सीखना पड़ेगा, ठीक है। और गैमेट सबसे पहले कहां बनते हैं वो भी सीखना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग ऑर्गन को पढ़ेंगे, फिर उस ऑर्गन के अंदर हम लोग गैमेट बनाना सीखेंगे। जैसे ही गैमेट बन गया, नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा? फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन मैंने अभी आपको क्या बताया, फर्टिलाइजेशन का मतलब कि मेल गैमेट और फीमेल गैमेट को पकड़ना है और उन दोनों क्या करवा देना है, फ्यूज करवा देना है। तो fusion of male and female gamete is known as fertilization. तो पहली चीज आपको समझ गई, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज क्या चाहिए हमें, गैमेट्स चाहिए। और नेक्स्ट हमारा एक प्रोसेस होगा जिसे हम लोग क्या कहेंगे, फर्टिलाइजेशन। इतनी बातें क्लियर है, ठीक है, इतनी बातें क्लियर है। तो दो चीजें हम लोग को पता होनी चाहिए। अगर ये दो चीजें सेटिस्फाई होती हैं तो हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ सकते हैं, ठीक है। अगला जो टॉपिक है उसमें हम लोग दो ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ेंगे, एक प्लांट के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है और एक एनिमल्स के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। एनिमल्स में हम लोग जनरली बात करेंगे इंसानों के बारे में, हम ह्यूमंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा, इंफॉर्मेटिव लगा होगा। तो अगर आपको समझ में आया लेक्चर तो वीडियो को लाइक जरूर से करना, ठीक है। अगर आप चैनल पे नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लो और पिछली वीडियोस भी जाके देख लो, ठीक है, पिछली वीडियोस भी देख लो, तभी आपको पूरा का पूरा जो लेसन है वो बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया। सब्सक्राइब करने के बाद साथ ही साथ आपको जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस ऑल पे रखना है ताकि जो नेक्स्ट वीडियो हम अपलोड करें वो भी आपको आपको मिल जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।